हेलो दोस्तों ठेकी द्यम में आपका फीट से सुवागा थें दोस्तों हाडव एक डिवnehmen Notes काने का feature आपको देखने को मेल जाता है जयासे में रे device में आप देख सकते हैं Keep Notes का feature है अगर आपके device में ये feature नहीं है तो आसानी से आप play store से कोई भी application को download कर सकते हैं लेकिन जिस application को आप ज़्यातर use करते हो अगर उसी application में ये feature आ जाता है तो कैसा होगा जी हाँ मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ whatsapp की लेकिन whatsapp में अभी तक ये feature को introduce नहीं किया गया है लेकिन इसका जो competitor application है signal इसमें आपको इस feature को देखने को मिल जाएगा जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं signal में note to self का आपको एक feature देखने को मिल जाता है लेकिन signal तो ज़्यातर user use करते हैं ज़्यातर user use करते हैं whatsapp day to day live में whatsapp बहुत ही ज्यादा use होता है चाहिए हो आप business man हो या फिर आप student हो या फिर चेट करने के लिए whatsapp को इंडियान user जातर use करते हैं लेकिन यह feature तो आपको whatsapp में देखने को नहीं मिलेगा लेकिन एक जुगार करके आप इस feature का लाव उटा सकते हैं तो इस वीडियो में आपको इस feature को दिखाने वाला हूँ क्या हो ट्रिक है जिसे यूज़ करके आप keep to notes feature यूज़ कर सकते हो ओके तो चलिए आपको यहाँ पर क्या करना है simply जाना है chrome browser या फिर किसी और browser ने आप जा सकते हैं जास यहाँ पर जाना है उसके बाद यहाँ पर type करना है आपको में यहाँ पर दिखाता हूँ wa.me उसके बाद double slash देना है आप single slash भी दे सकते हो उसके बाद आपको country का code देना है जासे मैं इंडिया में हूँ इंडिया के लिए 91 है तो 91 उसके बाद आपका number देना पड़ेगा इस number पर आपका WhatsApp एकाउंट है उसी number को यहाँ पर डालना पड़ेगा तो चलिए मैं यहाँ अपना number डाल देता हूँ ओके उसके बाद enter कर दीजिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं chat on WhatsApp with 91 जो country code है उसके बाद आपका number यहाँ पर सो होगा then continue to chat तो यहाँ पर दो एकाउंट दिखा रहा है क्योंकि मेरा WhatsApp दो एकाउंट में है तो जिस number को मैंने यहाँ पर डाला है व यहाँ पर एक अलग chat box open हो चुका है मेरा ही number का chat box मदलब आप खुद के number के साथ chat करोगे लेकिन यहाँ पर number save नहीं होगा क्योंकि आपका ही number है और इसी number पर आपका WhatsApp एकाउंट है इसलिए यहाँ पर number save नहीं होगा अगर आप save भी करते हैं फिर भी यहाँ पर number ही सो होगा तो यहाँ पर कोई देखने वाला नहीं है ओके तो यहाँ पर जो भी कुछ आप लेगना चाते हैं आप लिख सकते हैं अगर किजी से पैसा लेना हो किजी को पैसा देना हो कुछ भी reminder करना हो सब कुछ यहाँ पर आप आप नहीं सब से लिख सकते हैं सब अपने phone में ही रहे हो तो दोस्तो उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए अगर पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए सेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए इस तरह का ठ्लिक पाने के लिए तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में